इसे आप खाली पेट सुबै और शाम दोनु समय पी के सो जाएं उसके बाद आप देखेंगे कैसे आपकी चर्बी घटने लग गई है इस रेमेडी को पीने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपके शरीर में कितना असर हो रहा है आपकी चर्बी कैसे घट रही है तो दोस् चर्बी को आपने फेट को तो उसके बारे में आपको कुछ चीज़े जरूर जान लेनी चाहिए फ्रेंड्स जैसे की जानते हैं कहते हैं कि शरीर की सारी चर्बी को घटा दो पर ऐसा भी नहीं करना है क्योकि जो हमारे शरीर में फैट जो चर्बी है उसका भी होना बहुत जरूरी है क्योंकि जो हमारे हड्डिया होती है जो हमारी बॉन्स होती है उसकी प्रोटेक्शन करती है हमारी चर्बियां जो हमारे शेरी में जो चर्बी है वो उसको प्रोटेक्ट करती है अगर हमारे शेरी में चर्बी नहीं होगी तो सिर्फ बॉन्स के सारे हमारे शेरी इसका चलिए मैं आपको एक एक जमपल देता हूं मैं आपको बताता हूं यह आप देख रहे हैं जैसे गिलास है यह खाली गिलास इसको हम शरीर मान लेते हैं हमारे शरीर भी इसी परकार से होता है जैसे गिलास देख रहे हैं आप इसके अंदर बस जो हमारे ओर गंस होते हैं बस ओर्गन साट होते हैं जैसे लंग्स हैं, लिवर है, किड्णी हैं जो अलग-लग अपनी फॉंशनिंग करती है इस परकार से इस गिलास के जैसे चारो तरफ अगर मान व Kings चलो मैं आपको एक्जेम्पल के लिए इसके दिखोचार तरफ ऐसे एक लेयर लगा देता हूँ घी की कि घी की लेयर क्या है जैसे हमारे शरीर में चरबी होती है जो एक्स्ट्रा फैट होता है वैसे ही मैं इसमें घी की लेयर लगा रहा हूँ तो डिखने लग जाता है। जो बहार की तरफ दिखने लग जाता है। जिसके कारण हमारे जो शरीर है बिलकुल बेडोल सा हो जाता है चलो इसी तरीके से मैं एक और गिलास में लगा देता हूं और ये दो इसी तरीके से ये देखे मैंने लगा दिया अब आप देखेंगे कि ये दोनों जो मैंने गिलासों में इसको लगाया ये अब हमारे दो पंद नहीं कर सकते आपको इसे गर्म में करना है उसका इसको उदान दे दिता हूं अब ये रख लीजी आप ये दोनों शेरीर हो गए है जो चर्बी शेरीराम है इनकी चर्बी को गटाना है अब देखिए एक में थ्टंडा पानी डाल देता हूं ये देखिए अब मैंने इस अब आप खुद देखेंगे कि इस गिलास में मैंने जिसमें गर्म पानी को डाला है इसकी जो ये घी लगा रखा था या नि जो इसके शरीर में जो चरबी थी एक्षा फैट था जो कैसे पिंगल रहा है आप खुद अपने आखों से देखिए ये फैट कैसे पिंगल रहा है और कैसे उपर आ रहा है तो हमारी जो रेमेडी हैं वह इसी परकाल से काम कर रही है जो हमारे शरीर का फैट होगा वह ऐसे ही पिंखल कर खटम हो जाएगा आप देखेंगे कि हमारे शरीर फैट बिल्कुल खतम हो गया है तो आप अपने जीवन में पूरे दिन सिर्फ गर्म पानी का ही सेवन करें दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें कोई ज़्यादा चीजों की आवशकता नहीं है जिर्फ दो चीजे वो भी ऐसी दो चीजे जो आसानी से आपके घर में रसोई में मिल सकती है दोस्तों सबसे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसके लिए किन दो चीजों की जरूरत होगी इसके लेमेडी को बनाने के लिए हमें जरूरत है लेमन की दोस्तों आप तो जानते ही हैं नीम्बू यानि लेमन हमारे मोटापे को घटाने के लिए एक वर्दान माना गया है दोस्तों लेमन में काफी गुन पाए जाते हैं लेमन में भरपूर मातरा में विटामिन C पाया जाता है citric acid पाया जाता है दोस्तो इसी परकार से lemon के अंदर vitamin C और citric acid के अलावा polyphenols और teripenilins नाम के और भी compound पाया जाते हैं जो हमारे वजन को घटाने में काफी अच्छे से दोते हैं दोस्तो हम lemon को कैसे इस्तिमाल करते हैं अपने वजन को घटाने के लिए वो देखना भी जरूरी है आपको लगता है कि मैं lemon water तो रोज पीता हूँ या पीती हूँ पर वजन नहीं घट रहा पर आप lemon water ना पीने की वज़ाए जैसे मैं आपने इस वीडियो में बटा रहा हूँ इस lemon का आपको इस remedy में इस तरीके से इस्तिमाल करना है आप कोई भी खाली बाउल ले लीजिए और lemon को जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे इस्तिमाल कीजिए सबसे पहले इसके उपर वाला हिस्सा यानि ये काट लीजिए इस तरीके से ये देखो मैंने काट लिया है इसी परकार से lemon के नीचे वाला हिस्सा भी काट लीजिए ये देखिए ये lemon के नीचे वाला भी हिस्सा कट गया और अब इसके जो छिलके हैं इन्हें पील कर लीजिए इस तरीके से मैं इन्हें काट लेता हूँ हमें एक लेमन की जरूरत है डेली की रेमेडी के लिए एक लेमन काफी होगा हमें इसके जूस का इस्तिमाल नहीं करना इनके छिलकों का इस्तिमाल करना है दोस्तों जो लेमन के छिलके हैं इसके अंदर काफी मात्रा में सीट्रिक एसेड पाया जाता है सीट्रिक एसेड के बार वाला लेमन का हिस्सा यानि इसका छिलका है इस तरीके से इसको पील करके इस्तेमाल करेंगे इसके साथ ही हमें आवशकता होगी दालचीनी की दोस्तों आप तो जानते ही हैं दालचीनी हमारे वजन को घटाने में कितनी कारगरसिद होती है दालचीनी के आप पहले भी का उन्हें आराम से मिक्सी में क्राइंट करके इस तरीके से पोडर फों में चेंज कर लेना है और उसी पाउडर का आपको इस्तेमाल करना है आपको जो बाजार में दालचीनी पाउडर आता उसका इस्तेमाल ना करे क्योंकि उसकी शुद्ता की कोई गारंटी नहीं होती कि उसम लिए कोम बाटर मतलब गुन गुना पानी ये रेमेडी कैसे काम करती है हमारा शरीर कैसे अपनी चरबी को छोड़ सकता है कैसे घटा सकता है उन सब चीजों के बारे में मैं आपने इस वीडियो के अंत में आपको बताऊंगा तो प्लीज आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखे और दूसरी बात दोस्तों जो मैंने आपको बोला शुरुआत में कि रात में आप इसे खा लीजिए सुबह आपकी पेट की चरबी गायब मिलेगी ऐसा दोस्तों एक दिन में नहीं होगा क्योंकि दोस्तों जो आपका वजन है वो एक दिन में बढ़ा भी नहीं है त कर्वाइट करवाएंगे दोल्यवर की थेरेप्नी को यूज करेंगे जिसके करण आपकी शुरी में काफि कमी आ जाएगी कोशिश करें कि आप नेचूरल तरीके से ही अपने वजन को घटाएगे अगर आप नेचुरल तरीके से वजन घटाएंगे हो सकता हितोड़ा धीमि पिशन वगारा की प्रोब्लम है, उसे ज्यादा फाइबर लेने चाहिए, गुलकोस की कम मातरा कर देनी चाहिए, क्योंकि जो गुलकोस होता है, उसमें शुगर होती है, और शुगर हमारे वजन को बढ़ाती है, तो फाइबर की मातरा ज्यादा रखनी चाहिए, उसी परकार स पाइबर की कमी भी पूरी कर देता है जिसके कारण कमजोरी नहीं आती है तो दाल-चीनी अपने आप में एक वर्दान है वजन घटाने वालेों के लिए हमें इसे बनाने के लिए हमें यूज़ करना है एक गिलास गुनगुना पानी ले ले लेते हैं अब आप इसके अंदर इस गूंगूले पानी के अंदर अपना जो एक लेमन हमने काटा था छोड़ छोड़ छोड़े चीचरिक सब्सक्र को रख्रा इसको अदर इस परकाल से डाल दीजी साथ ही इ insult के अंदर इतनी सिसे मातरा네 dalachini डालनी है यानि हाफ से भी थोड़ी सी कम आप इसके अंदर डालचीनी को डाल दीजिए इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सिर्फ इनी दो चीजों की जरूरत है आप इन दो चीजों को जैसे ही अपनी रेमेडी में डालेंगे आप देखिए यह इस परकार से मिल जाएगी अब आपको इसे मिला कर पीना नहीं है अब ही अगर आप इसको सीधे पी लेंगे तो आपको वो असर नहीं मिल पाएगा जिस परकार के रिजरेट के आप इच्छा कर रहे हैं आपको इसे इस परकार से मिलाकर कम से कम 10 मिनिट छोड़ना है ज़्यादा से ज़्यादा पंगरापने 10-15 मिनिट छोड़ने के दो फाइदे होंगे एक तो आपको जो बिल्कुल गरम पानी है वो आपके पिने लायक हो जाएगा यानि गुनगुना हो जाएगा उसके बाद हमें करना क्या है दोस्तो आप जानते हैं यह जो हमने निम्बू लिया था यह बड़े बड़े चिलकों में था और साथ यह जो डाल चीनी का जो वेश्टेज है वो भी हमें इस्तेमाल नहीं कर सकते तो हमें एक और गिलास लेना है इस परकार से एक और गिलास ले लीजिए और इसे स्टेन कर लीजिए छान लीजिए इस गिलास के अंदर आपने इस परकार इसको छान लेना है फ्रेंड्स अब यह हमारी रेमेडी बनके तयार हो गई है दोस्तों जो बड़े बड़े स्टा जिनका खुद का रूटीन है वो कहते हैं कि मैंने जीवनों में कोई ठंडा पानी पिया ही नहीं उसका कारण यह होता है कि उनका वजन उनका शरीर इसी कारण छरारा रहता है उनके अंदर एक्स्रा फैट नहीं आता हो बहुत ज़्यादा लोंग टाइम तक काम कर पाते हैं क् अब भी सारे दिन पीए सिर्फ करंपानी का ही सेवन करें साती एक बात काव ध्यान रखें कुछ व्यूंवस की शिकायत होती है कि कि गर्मिों में गरम पानी पी नहीं है पर एसा कुछ नहिंए फ्रेंट्स गरम का मतलब सिर्फ गुनगुना पानी पीजिए ज़्यादा गरम पीने की जरूरत नहीं है पर आप जो गुनगुना पानी पी रहे हैं उसकी quantity 5-6 लीटर रखे ऐसा नहीं है कि आप अप पूरे दिन में सिर्फ एक गिराज पानी पी रहे हैं और साथ में इस रेमेडी का इस्तिमाल करते हैं, आमने कुछ एक्सरसाइजिस आपको बता रखे हैं, उनका इस्तिमाल करते हैं, तो मैं आपको 100% गारंटी देता हूं, कि सिर्फ 10 दिन में आप खुद देखेंगे अपना 10 से 15 किलो वजन कम होते हुए, बस इन चोटी-चोटी दो तिन बातों का आपको ध्यान रखना होगा, अगर आप अपने वजन को इन रियल में घटाना चाहते हैं, तो, दोस्तों, आप जानते हैं जैसे कि हमारा सर्दियों में काफी वजन बढ़ जाता है, कारण क्या होता है, क्योंकि हम सब चीज़े ठंडी-ठंडी-ठंडी- चला जाता है, इसी परकार से अगर आप गर्मियों में भी कोल्डरिंग्स का इस्तिमाल करेंगे, ठंडे-पानी का इस्तिमाल करेंगे, आइस-क्रीम खाएंगे, तो क्या होगा, आपका वजन बढ़ेगा भाई, आप खुद देख सकते हैं, जैसे कि मैंने एक्जेम्पल द देल है, ये सब जमता चला जाएगा, और आपका वजन बेडूल सा बढ़ जाएगा, तो आप गर्म पानी का इस्तिमाल करें, और अपने वजन को घटाएं, तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको मेरा ये वीडियो मेरी ये महनत थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए, ताकि वो भी इस वीडियो से अपनों का फायदा करवा सके, तो दोस्तों मैं फिर मिलूँगा आपको एक नई वीडियो के आपको बढ़ offering to extra updates